नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आज का जो टॉपिक है वो है झारखंड सामान्य ज्ञान से वन और वन जीव जंतु, यानी झारखंड के जीव जंतु और जंगल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें हम लोग जो प्रश्न देखेंगे, लगभग हम लोग 110 प्रश्न देखेंगे, जो फटाफट करेंगे और आपकी वीडियो थोड़ी लंबी होगी तो इस पर ध्यान नहीं दीजिएगा। अब इसमें इम्पोर्टेंट जो प्रश्न है उसको देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। झारखंड में कुल कितना वर्ग किलोमीटर वन है? ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका मैं डायरेक्ट आंसर बताते जाऊंगा। ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, तेईस हज़ार छः सौ ग्यारह, तेईस हज़ार छः सौ ग्यारह वर्ग किलोमीटर। अगला देखिए, झारखंड के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत वन राज्य में है? तो अट्ठाईस दशमलव तिरासी, अट्ठाईस दशमलव तिरासी। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत के कुल वन क्षेत्र का लगभग कितना प्रतिशत भाग झारखंड का वन क्षेत्र है? तो इसमें जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, तीन दशमलव चार प्रतिशत। चलिए, झारखंड में प्रति व्यक्ति वनों का आच्छादन कितना हेक्टेयर है? तो ये हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो चार। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय वन सर्वेक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारतीय वन सर्वेक्षण संस्थान स्थित है आपका ऑप्शन सी, देहरादून। राज्य में सर्वाधिक किस जिले में वनों का क्षेत्रफल है? तो सर्वाधिक वनों का जो क्षेत्रफल है वो आपका ऑप्शन डी, लातेहार जिले में है। चलिए, न्यूनतम वन क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? न्यूनतम वन क्षेत्रफल वाला जिला है आपका जामताड़ा। चलिए, सर्वाधिक वन प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? तो लातेहार, सर्वाधिक वन प्रतिशत वाला जिला हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, लातेहार। कौन हो जाएगा? लातेहार। चलिए, न्यूनतम वन प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम में हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, जामताड़ा। चलिए, सवाल है, India state of forest report 2019 के अनुसार झारखंड का कितना वन क्षेत्रफल अति सघन वन यानी वी डी एफ है? चलिए यहाँ देखते हैं हम लोग, अति सघन वन झारखंड का कितना है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, छब्बीस सौ तीन वर्ग किलोमीटर। चलिए आगे बढ़ते हैं। India state of forest report 2019 के अनुसार झारखंड का कितना वन क्षेत्रफल खुला वन है? खुला वन है तो इसमें क्या हो जाएगा? इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस वर्ग किलोमीटर। चलिए आगे बढ़ते हैं। झारखंड में जलवायु और वृक्षों के प्रकार के आधार पर कितने प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो ऑप्शन बी हो जाएगा तीन प्रकार के। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किस प्रकार के वन राज्य में नहीं है? तो राज्य में आपका सदाबहार वन, यानी याद रखिएगा शुष्क पतझड़, शुष्क प्रायद्वीप और आर्द्र प्रायद्वीप वन यहाँ है, सदाबहार वन नहीं है। चलिए, राज्य के जिन क्षेत्रों में 1200 मिलीमीटर से कम वर्षी वर्षा होती है वहाँ कैसे वन पाए जाते हैं?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, शुष्क पतझड़ वन। चलिए अगला सवाल देखिए, झारखंड के किस क्षेत्र में शुष्क पतझड़ वन पाए जाते हैं? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ए, बी और सी तीनों, यानी हजारीबाग, कोडरमा और गिरिडीह में तीनों में शुष्क पतझड़ वन पाए जाते हैं। राज्य के कुल पचास प्रतिशत से अधिक क्षेत्रफल पर निम्न में से किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, आर्द्र प्रायद्वीप वन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आप देख सकते हैं, थोड़ा छोटा करते हैं कि राज्य में संरक्षित वनों का क्षेत्रफल वर्ग डैश वर्ग किलोमीटर है, कितना है? तो जो कुल वन क्षेत्रफल का अठारह दशमलव अंठावन प्रतिशत है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चार हज़ार तीन सौ सतासी। राज्य का सबसे बड़ा संरक्षित वन क्षेत्र निम्न में से कौन है? तो सबसे बड़ा संरक्षित वन क्षेत्र हो जाएगा आपका ऑप्शन बी और सी, कोल्हान और पोरा पोराहाट। नहीं, बी और सी नहीं होगा, हाँ बी और सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। राज्य में सर्वाधिक आरक्षित वन का क्षेत्रफल किस जिले में है? तो सर्वाधिक आरक्षित वन का क्षेत्रफल है पश्चिमी सिंहभूम में। चलिए, निम्न में से वह कौन सा वन प्रकार है जहां पशुओं को चराने एवं एवं एक सीमा तक लकड़ी काटने की अनुमति सरकार द्वारा दी जाती है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी, सुरक्षित। चलिए आगे बढ़ते हैं। राज्य में सुरक्षित वनों का कुल क्षेत्रफल उन्नीस दशमलव एक सौ पचासी वर्ग किलोमीटर है, जो कुल वन क्षेत्र का डैश प्रतिशत है, कितना है? तो इसमें जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, इक्यासी इक्यासी दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत। चलिए, राज्य के किस जिले में सर्वाधिक सुरक्षित वनों का विस्तार है? तो सर्वाधिक सुरक्षित वनों का विस्तार जो है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, हजारीबाग। चलिए आगे बढ़ते हैं। जंगली जानवरों के आक्रमण से भैंस, गाय, बैल की मृत्यु होने पर राज्य सरकार कितना मुआवजा देती है? तो इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, दस हजार। अवर्गीकृत वनों का कुल क्षेत्रफल राज्य में मात्र तैंतीस वर्ग किलोमीटर है, जो कुल वन क्षेत्रफल का डैश प्रतिशत है। तो क्या है हो जाएगा इसमें? इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, जीरो दशमलव चौदह प्रतिशत। किस जिले में अवर्गीकृत वन पाए जाते हैं? तो अवर्गीकृत वन जो है वो पाए जाते हैं आपका ऑप्शन डी, ए, बी और सी तीनों में, यानी साहिबगंज, दुमका और पलामू तीनों में। चलिए, निम्न में से किस वृक्ष का उपयोग दवा बनाने हेतु किया जाता है? तो चलिए आइए देखते हैं। गम्हार दिया, कुसुम दिया है, हरड़ बहेड़ा दिया, पेसार दिया है। तो इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, हरड़ बहेड़ा। चलिए, राज्य का सर्वाधिक लाह उत्पादक जिला कौन है? तो खूंटी हो जाएगा, सबसे ज़्यादा लाह उत्पादक जिला खूंटी है। लेसीफर लक्का से निम्न में से किसका उत्पादन किया जाता है? तो लेसीफर लक्का से उत्पादन किया जाता है आपका ऑप्शन सी, लाह लाह का। भारत के कुल लाह उत्पादन में झारखंड का प्रतिशत कितना है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, पचास प्रतिशत।
दोस्तों 100 प्रश्नों का वीडियो है, 110 प्रश्न इसमें है, पूरा वीडियो देख के जाइएगा। अगला सवाल है कि भारतीय, एक मिनट, भारतीय ला शोध अनुसंधान केंद्र नामकुम रांची की स्थापना कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी 1924 में। चलिए, झारखंड राज्य तेंदू पत्ता नीति 2015 कब अधिसूचित की गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए सत्ताईस जनवरी 2016। चलिए अगला सवाल है कि आठ मार्च दो हज़ार सॉरी ये वाला सवाल नहीं है, सवाल ये भारत के कुल तसर उत्पादन का डैश प्रतिशत झारखंड में होता है। कितना प्रतिशत होता है तसर उत्पादन का भारत का कुल झारखंड में? तो इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन डी सिक्सटी परसेंट। झारखंड के किस जिले में शहद को हेनार हनी कहा जाता है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी लातेहार जिले में। राज्य सरकार ने किस योजना या क्रांति के तहत राज्य में शहद उत्पादन को बढ़ावा दिया है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए मीठी क्रांति। राज्य में मीठी क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? तो ऑप्शन डी 2019 में। चलिए आगे बढ़ते हैं। मीठी क्रांति के तहत राज्य सरकार जो है मधुमक्खी पालन हेतु कितनी राशि की सब्सिडी देती है? तो अस्सी हज़ार की। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किसके द्वारा मधुमक्खी पालन हेतु राजकीय किसानों को प्रशिक्षण दिया जाता है? तो राजकीय किसानों को जो प्रशिक्षण दिया जाता है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी राज्य खादी बोर्ड के तरफ। राज्य के किस जिले का कटहल सिंगापुर को निर्यात किया जाता है? तो राज्य के किस जिले का कटहल सिंगापुर का निर्यात किया जाता है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी खूंटी। चलिए, प्रधानमंत्री कृषि सम्मान निधि योजना कब लागू की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 2019। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री कृषि सम्मान निधि के तहत प्रत्येक लाभुक किसान को प्रतिवर्ष कितनी राशि प्राप्त होगी? तो ये पहले थी छः हज़ार, अब शायद आठ हज़ार होने वाली है, अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है। चलिए, गव्य पालन के लिए कितने प्रतिशत अनुदान पर महिलाओं को गायें दी जा रही है? तो ये जो है इसमें लगभग हमको लगता है नब्बे प्रतिशत की बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मीठी क्रांति योजना से कितने किसानों को जोड़ने का लक्ष्य था?
तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बारह हज़ार। राज्य के डैश जिले के चकुलिया क्षेत्र में काजू उत्पादन हो रहा है। कहाँ काजू उत्पादन हो रहा है? तो ऑप्शन डी पूर्वी सिंहभूम में। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्वतंत्र भारत की प्रथम वन नीति कब बनी थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। राष्ट्रीय वन नीति की घोषणा कब हुई थी? तो इसका राष्ट्रीय आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ अट्ठासी में। चलिए, राष्ट्रीय वन नीति के तहत किसी प्रदेश के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर वन का विस्तार होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी तैंतीस दशमलव तैंतीस प्रतिशत। चलिए आगे आते हैं। राष्ट्रीय वन नीति के तहत प्रत्येक में एक वन समिति होनी चाहिए। तो क्या हो जाएगा इसका? इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन ए गांव। राज्य में कितनी वन समितियों का गठन किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दो सौ। चलिए आगे बढ़ते हैं। झारखंड में वन प्रबंधन का सर्वप्रथम व्यास अठारह सौ बयासी पचासी में किसने प्रयास, सर्वप्रथम प्रयास अठारह सौ बयासी पचासी में किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी डेविड हेडली ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। राज्य में वनों के बेहतर प्रबंधन के उद्देश्य से कितने प्रादेशिक प्रादेशिक प्रमंडलों का सृजन किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए इकतीस। चलिए आगे बढ़ते हैं। राज्य सरकार द्वारा संयुक्त वन प्रबंधन संकल्प कब प्रतिपादित किया गया? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी 2001। चलिए आगे बढ़ते हैं। वन प्रबंधन प्रशिक्षण के लिए डैश के बिरसा कृषि विश्वविद्यालय से संबद्ध वानिकी कॉलेज में एक वानिकी संकाय स्थापित किया गया है। तो इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन ए रांची। चलिए आगे बढ़ते हैं। दस वर्षीय पंचवर्षीय योजना के तहत राज्य में कितने वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर वन लगाने का लक्ष्य था? तो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी चौंतीस चौबीस। निम्न में से कौन झारखंड का राजकीय वृक्ष है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए साल। राज्य में जंगली जानवरों के आक्रमण से किसी व्यक्ति की मृत्यु होने पर राज्य सरकार द्वारा कितनी अनुग्रह राशि दी जाती है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी ढाई लाख। झारखंड इको टूरिज्म नीति कब अधिसूचित की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी अक्टूबर 2015। अगला है केंद्रीय संपोषित राष्ट्रीय वानिकीकरण योजना के तहत राज्य में कितने प्रादेशिक एवं वन्य प्राणी प्रमंडलों में वन विकास अधिकरण का गठन हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी अठारह। चलिए आगे बढ़ते हैं। वन्य जीव जंतु संरक्षण ये टॉपिक है इसी में। तो झारखंड राज्य में कितने वन्य जीव अभ्यारण्य है? तो झारखंड राज्य में वो जो वन्य जीव अभ्यारण्य है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी ग्यारह। वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम कब लागू हुआ? <clears throat> तो वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम लागू हुआ आपका ऑप्शन सी उन्नीस सौ बहत्तर में। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय वन्य जीव बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो भारतीय वन्य जीव बोर्ड के अध्यक्ष हो जाएंगे आपके ऑप्शन सी प्रधानमंत्री। चलिए आगे बढ़ते हैं। झारखंड में बेतला राष्ट्रीय पार्क की स्थापना कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी उन्नीस सौ छियासी में। निम्न में से किस में से झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा आपका ऑप्शन सी बेतला। बेतला राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में स्थित है? बेतला राष्ट्रीय उद्यान जो स्थित है वो आपका हो जाएगा लातेहार जिले में। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत सरकार ने हाथी परियोजना की शुरुआत कब की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी उन्नीस सौ बिरानवे में। निम्न में से किस अभयारण्य से देश में हाथी परियोजना की शुरुआत हुई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए दलमा वन्यजीव अभ्यारण्य। चलिए आगे बढ़ते हैं। दलमा वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए पूर्वी सिंहभूम में। भारत सरकार ने देश का प्रथम गज संरक्षण केंद्र कहाँ स्थापित किया? तो ये हो जाएगा पूर्वी सिंहभूम। गज संरक्षण क्षेत्र नहीं, हाथी का संरक्षण क्षेत्र। झारखंड में सर्वप्रथम प्राणी गणना कब हुई? तो सर्वप्रथम प्राणी गणना हुई थी आपका ऑप्शन ए 2002 में। चलिए अगला सवाल है, राज्य के किस जिले में जीवाश्म उद्यान विकसित किया गया है? तो इसका राइट होगा आंसर साहेबगंज। चलिए आगे बढ़ते हैं। झारखंड में किस संस्था क्लब द्वारा उद्यान विकसित किया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए नेचर क्लब। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किस वन्य वन्य क्षेत्र वन्य जीव अभ्यारण्य में सांभर पाए जाते हैं? तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए दलमा वन्यजीव अभ्यारण्य। लावा लॉन्ग वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी चतरा में। चलिए आगे बढ़ते हैं। पारसनाथ वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो पारसनाथ वन्यजीव अभ्यारण्य जो स्थित है वो है आपका ऑप्शन ए गिरिडीह। राजमहल पक्षी आश्रय आश्रयणी कहाँ स्थित है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी साहेबगंज। चलिए आगे बढ़ते हैं। पालकोट वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो पालकोट वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है आपका ऑप्शन डी गुमला। चलिए रात के ग्यारह बज रहे हैं, नींद भी लग रहा है दोस्तों। चलिए छिहत्तर नंबर सवाल है कि तोपचांची वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी धनबाद। चलिए अगला सवाल है कि उधवा जल पक्षी आश्रयणी किस जिले में स्थित है? तो उधवा जल पक्षी आश्रयणी जो है ये आपका स्थित है ऑप्शन ए साहेबगंज। अगला है कि महुआ डांड भेड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, लातेहार जिले में। चलिए, गौतम बुद्ध अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो गौतम बुद्ध अभ्यारण्य है जो वो है आपका ऑप्शन डी, कोडरमा जिले में। चलिए आगे बढ़ते हैं। पलामू वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में है? तो पलामू वन्यजीव अभ्यारण्य जो है वो आपका ऑप्शन ए, लातेहार जिले में। भारत सरकार ने कब टाइगर प्रोजेक्ट लॉन्च किया? तो भारत सरकार ने जो टाइगर प्रोजेक्ट लॉन्च किया वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, उन्नीस सौ तिहत्तर में। चलिए थोड़ा आगे कर लेते हैं। झारखंड का एकमात्र टाइगर रिजर्व निम्न में से कौन है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, पलामू वन्यजीव अभ्यारण्य। चलिए, all India tiger estimate report 2018 के अनुसार झारखंड में कितने बाघ थे 2018 के समय? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, पाँच। चलिए आगे बढ़ते हैं। All India tiger estimate report 2018 के अनुसार देश में कितने बाघ थे? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, उनतीस सौ सतहत्तर। All India tiger estimate report 2018 के अनुसार किस राज्य में सर्वाधिक बाघ पाए गए थे? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश में। चलिए आगे देखते हैं। बिरसा भगवान जैविक उद्यान कहाँ अवस्थित है? तो ऑप्शन ए, रांची। चलिए अगला सवाल देखते हैं। टाटा स्टील जंतु उद्यान कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन सी, जमशेदपुर। चलिए आगे बढ़ते हैं। झारखंड राज्य में मगरमच्छ प्रजनन केंद्र किस जिले में अवस्थित है? मगरमच्छ प्रजनन केंद्र, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, रांची में। बिरसा मृग विहार किस जिले में स्थित है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, खूंटी में। चलिए आगे बढ़ते हैं। जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान पार्क कहाँ स्थित है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, हजारीबाग। निम्न में से किस शहर में जुबली पार्क स्थित है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, जमशेदपुर। चलिए, राज्य सरकार ने कब पलामू व्याघ्र फाउंडेशन का गठन किया? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, दो हज़ार चौदह में। अगला है, राज्य सरकार द्वारा कहाँ आधुनिक पोतशाला स्थापित की गई? आधुनिक पोतशाला तो हो जाएगा ऑप्शन डी, ए, बी और सी तीनों, यानी गाड़ंगघाटा रांची में, गमरिया सरायकेला खरसावां में, महेशपुर देवघर में। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा भारत सरकार का national action plan on climate change का एक मिशन है? तो ये हो जाएगा आपका option A, green India mission.
National action plan on climate change mission में केंद्र एवं राज्य का व्यय अनुपात क्या है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, चालीस अनुपात साठ अनुपात चालीस। निम्न में से कौन सी केंद्र प्रायोजित योजना है? तो केंद्र प्रायोजित योजना है आपका ऑप्शन डी, यानी ये तीनों। <coughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि इंसेटी intensification of forest management dash द्वारा प्रायोजित योजना है। तो इसमें क्या हो जाएगा? इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, केंद्र सरकार द्वारा। वन्य प्राणी पर्यावास समेकित विकास योजना के व्यय में केंद्र एवं राज्य का अनुपात कितना है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, साठ अनुपात चालीस। National plan for conservation of aquatic ecosystem के तहत राज्य में कहाँ वेटलैंड के संरक्षण एवं विकास संबंधी कार्य किया जा रहा है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, साहेबगंज में। National plan for conservation of aquatic ecosystem योजना में केंद्र एवं राज्य का व्यय अनुपात कितना है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, साठ अनुपात चालीस। निम्न में से किस योजना के तहत केंद्र एवं राज्य सरकार के व्यय का अनुपात साठ अनुपात चालीस है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, यानी हाथी परियोजना राष्ट्रीय वनीकरण कार्यक्रम में। चलिए आगे बढ़ते हैं। पलामू व्याघ्र परियोजना में केंद्र एवं राज्य का व्यय अनुपात डैश है। तो इसमें जो हो जाएगा, इसको मिटा देते हैं, इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन ए पचास, फिफ्टी फिफ्टी। चलिए अठारह अठारह वर्ष से कम आयु के व्यक्ति को जंगली जानवर से क्षति पर राज्य सरकार द्वारा कितना मुआवजा दिया जाता है? चलिए यहाँ देखते हैं। तो इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, डेढ़ लाख। चलिए, जंगली जानवरों द्वारा पक्का मकान गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त करने पर राज्य सरकार द्वारा कितनी क्षतिपूर्ति राशि दी जाती है? तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, पंद्रह हजार। जंगली जानवरों द्वारा फसल क्षति करने पर राज्य सरकार किसान को प्रति एकड़ कितनी क्षतिपूर्ति राशि देती है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, दस हजार। चलिए, ईचागढ़ पक्षी विहार किस जिले में स्थित है? तो ईचागढ़ पक्षी विहार पूर्वी सिंहभूम में स्थित है। उधवा पक्षी विहार कहाँ स्थित है? उधवा पक्षी विहार स्थित है आपका साहेबगंज में। अगला सवाल है, वन संरक्षण समिति का गठन कब हुआ था? तो ऑप्शन बी, उन्नीस सौ नौ ईस्वी में। झारखंड में पहला राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में कहाँ स्थापित हुआ? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, हजारीबाग में। अंतिम सवाल है, बिरसा मृग विहार निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? ये सवाल आपके लिए है, इसका आंसर हमको जरूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं इसी तरह के सौ प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।